चलिए ढाबा स्टाइल में पनीर की सब्ज़ी बनाते हैं। सबसे पहले प्याज, लहसुन और अदरक को चॉप कर लेंगे चॉपर की मदद से या फिर मिक्सर की मदद से। फिर उसके बाद टमाटर को भी चॉप कर लेंगे चॉपर की मदद से। अब कढ़ाई में तेल निकालेंगे, उसे मीडियम फ्लेम में कर देंगे, मीडियम हॉट करना है। फिर उसके बाद धीरे धीरे करके पनीर के पीसेस डालने हैं और उसे गोल्डन ब्राउन मतलब सुनहरे रंग का हो जाने तक फ्राई करना है। देखिए एक एक करके पीसेस डाल दिए गए हैं। अब धीरे धीरे करके इन्हें गोल्डन ब्राउन होने देना है। करीबन पाँच मिनट लगेंगे। पाँच मिनट बाद देखिए किस तरीके से ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब किसी प्लेट में निकाल लेंगे इसे धीरे धीरे करके। अब इसी तेल में राई, सरसों या फिर जीरा, चॉप्ड ऑनियन, गार्लिक और जिंजर को डाल देंगे जो कि चॉप्ड किया था। फिर इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। फिर उसके बाद चिली को हाफ़ बीच में से हाफ़ करेंगे, मिर्ची को बीच में से आधा करेंगे। अब इसी तरीके से काटना है जिस प्रकार से मैं बता रहा हूँ। अब उसे डाल देंगे। अब उसे फ्राई होने देना है। अब उसके बाद टमाटो डालना है, टमाटर डालना है और जब तक कि उसे फ्राई करेंगे जब तक कि वो तेल अलग नहीं हो जाता पूरे मिक्सचर से। अब देखिएगा थोड़ी देर में तेल अलग हो चुका है और पूरी तरीके से वो गोल्डन हो चुके हैं, गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इसमें एक एक करके पनीर के पीसेस डालने हैं, देखिए धीरे धीरे करके। और अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, पूरे मिक्सचर को पनीर में मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर तक और पकाएँगे दो तीन मिनट। उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल देंगे और फिर उसे उबालने के लिए रख देंगे जब तक कि उसमें बॉईल नहीं हो जाता। फिर उसके बाद नमक डालेंगे, थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, हल्दी डालेंगे। फिर उसको जब तक बॉईल करेंगे जब तक कि ये पानी जो दिख रहा है उस वो आधा नहीं हो जाता। अब दूसरी प्लेट में धनिया लेंगे, धनिया को अच्छी तरीके से चॉप कर लेंगे। फिर जब आप पानी आधा हो जाएगा और अच्छी तरीके से उबल जाएगा उस उस समय धनिया डाल देंगे, चॉप्ड धनिया डाल देंगे, कोरिएंडर डाल देंगे। अब एक प्लेट में सर्व कर देंगे और इन्जॉय करेंगे।